हलो फ्रेंज वेलकॉम बैक टो मैं यूटूब चैनल वैसे यह फोटो बहुत ही इंट्रेस्टिंग होने वाली है तो वीडियो को पुरायन तक देखे बिलकुल भी स्किट मत के जे ठीक है और मेरे चैनल पर जो न्यू है बो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजे और बेल आइका और को उपन करते है उसके बाद मॉडल को भी बपन करते है यहां पर तो उसको ले जाते है इधर हो गया इसको शक्रज क्लोश कर देते हैं और पशाङ्श मार्ट ऑबजएकट को स iç उसके बाद इसका साइज चोटा करते हैं यह ठीक है यहां से ओके उसके बाद मोडल बहुत ही ग्लो कर रहा है उसको क्योंकि यह नाइट वाला है ना तो नाइट इफेक्ट देने के लिए नियू लेयर पर क्लिक करते हैं उसके बाद मोडल को इसे क्लिक करने से सेलेक्ट हो जाएगा उसके बाद कलर को चूज करते हैं यह हो गया उसके बाद मून को लाते है यहां से इसको ऐसे इसको क्लोज कर देते है और इसको रैट क्लिक करके इसको भी कनबर टू स्मार्ट अबजेक्ट उसके बाद ब्लेंडिंग मॉड को रखते है स्क्रीन और उसको ले जाते है मॉडल के पीछे ऐसे करके यह हो गया कि उसके बाद चोटा लग रहा है वाला उसका भी साइज थोड़े बढ़ा कर देते हैं इतना ठीक है यह हो गया उसके बाद यहां से होके नुए उसके बाद बेग्राउंड पर क्लिक करके यहाँ न्यू लेयर कि इसके बाद ब्लेंडिंग मोड रखते हैं स्क्रीन स्क्रिन स्क्रिन नहीं कलर डर्च उसके बाद कलर चूज कीजिए ग्रेवाला यह हो गया यहां से ओके उसके बाद सब ब्रॉस कि उपासिटी को इतना ठीक है यहां से हलका सह से ब्रस कीजिए कि यह हो गया कि उसके बाद कि यह वूर्फ है ना उसको लाते हैं यह वाला ट्रॉस टेक्स्ट को कि इसको भी ले जाते हैं उधर और इसको भी राइट क्लिक करके गन्वो टू स्मार्ट अबजेक्ट और ब्लेंडिंग मोड कर रखते हैं स्क्रिन ठीक है उसके बाद इसका भी साइज थोड़ा अड़िस्ट करते हैं चलो इतना ठीक है यहां से ओके यह वाला भी हो गया उसके बाद हम एड़ करते हैं कुछ वूज को वस्ट इसको लाते हैं कर देते हैं कि उसको भी रैट क्लिक करके कंवर्ट स्मार्ट अबजेक्ट इसको ले आते हैं इदर इसका भी साइज थोड़ा बढ़ा कर लेते हैं इतना ठीक है यहां से ओके उसके बाद इसको मोडल के आगे लेना है यहां से ऐसे हो गया इसको भी सेम न्यू लेर और उसको क्लिक करके यह सेलेक्ट हो जाएगा उसके बाद यहां पर कलर रहेगा ब्लाक और इसको भी पेंट करेंगे दीरे दीरे इसका भी डार्क एफेक् यह हो गया उसके बाद इसका कलर थोड़ा मैच नहीं कर रहा है इसको क्या करते हैं यहां से मेज में जाके अज़स्ट्मेंट उसके निच्चे सब्सक्राइब करते हैं अब ठीक है कि यहां से ओके उसके बाद लाते हैं दूसरा वाला को कि इसका वी सेंट कंबोट तो स्मार्ट उबजेक्ट उसके बाद इसका वी साइज थोड़ा चोड़ा करते हैं यह पीछे रहेगा कि यहां कि उसको यह पहले वाला बूल के पीछे लेना है यह हो गया कि उसके बाद इसका वी सेंट न्यू लेर यहां पर क्लिक करके जब सेलेक्ट हो जाएगा उसके बाद उसको भी ब्रस करना है कि यह हो गया कि उसके बाद और एक लाना है यह वाला है कि बहुत ही अद्गजब दिख रहा है सच में उसको ले जाते हैं यहां अंग जिसर ख्लोस कर देते हैं इसका भी सेंट इसके बाद इसका साइज भी तोड़े चोटा करते हैं कि इतना ठीक है उसको ले जाना है मोडल के पीछे कहां गया है मोडल कि यह गया उसके बाद न्यू लेर यहां क्लिक करके सेलेक्ट हो जाएगा तो इसको भी ब्रस करते हैं कि यह हो गया है उसके बाद और एक लाते हैं यह वाला कि इसका भी सेंड कनबर्ट स्मार्ट औपजेक्ट और इसका भी साइज थोड़ा चोड़ा करते हैं यह रहेगा मोडल के आगे कि यहां पर अब बहुत चोड़ा दिख रहे थोड़ा आप ठीक है यहां से ओक है इसको लेते मोडल के आगे हो गया है तो उसके बाद न्यू लेर यहां पर क्लिक करके इसका भी थोड़ा डार्कमेस इफेक्ट देते हैं अब जाओ गया उसके बाद बेग्राउंड में जाते हैं न्यू लेयर पर क्लिक करके यहां ब्रस उसके बाद अलगा से ब्रस करते हैं यहाँ ले च रखेते हैं रखेते हैं यहाँ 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 बश्स लाँ लाँ हुआ है कि अ हुआ जो गया उसके बाद राइट क्लिक करके मज विज्यूल के बाद बेग्राउंड को कोपी कर लेते हैं और न्यू लेर और यहां से इसका रहेगा थोड़ा ग्रे यहां पर क्लिक करके ग्राडियंट कि यहां से ओके यहां वाइट वाला में चूज कीजिए उसके बाद पासिट कर रखते हैं तोड़ा से ज्यादा यहां इन लोगों तोड़ा साल का सब्रस कीजिए हो गया कि इसको मज वीशिवल फिर से बेकरांड कोपी करते हैं उसके बाद जाते हैं इमेज में इमेज में अज्जेस्ट्मेंट और यहां ब्राइटनेस एंड कॉंट्रेस्ट यहां से कॉंट्रेस्ट को थोड़ा ज्यादा करते हैं इतना ठीक है उसके बाद ब्राइटनेस को भी थोड़ अशा है हो गया यहां से ओके उसके बाद जाते हैं फिल्टर में फिल्टर में उसके बाद जाते हैं केमरा रूब फिल्टर यहां पर आने के बाद यहां पर ऑरेंज वाला इना इसको थोड़ा कम करते हैं उसके बाद थोड़ा रेड़ को थोड़ा से कम ब्ल्यू भी जादा दिखे रहे थोड़ा सा यह लोग भी थोड़ा से कम पर्पल यहां ठीक है उसके बाद यहां आते हैं क्लारीटी को थोड़ा से बढ़ाते हैं लेकस को थोड़ा से कम वैट्स को थोड़ा से ज्यादा है और साट उसको थोड़ा से ओके वह गया उसके बाद जाते हैं यहां भी क्लिक करके कलर बैलेंस में और उसको ऐसे माइनस उसके बाद माइनस 6 यह हो गया इसको क्लोज कर देते हैं उसको राइट क्लिक करके मज़ डाउन निव लैर पर क्लिक करते हैं उसके बाद फिल्म यहांसे परसुंग उसके बाद ब्लेंडिन्स लोड करते हैं Vari है है फ्सको अन्ट होड़ स्टुल में क्लिक करते हैं थोड़ा यह उसको क्लें सकologist है झाले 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 यह हो गया उसके बाद right click करके match visual उसके बाद कर देते हैं उसके बाद जाते हैं यह वाला इसको लाते हैं कि यहां पर यहां पर right click करके convert to smart object उसके बाद इसका का ब्लेंडिंग मोड रखते हैं स्क्रीन उसके बाद जाते हैं फिल्टर में फिल्टर में जाने का ब्लॉर यहां से रेडियल ब्लॉर हो गया है यहां स्पिन पर क्लिक करके एमांट को रखते हैं 15 यहां से ओके यह हो गया है उसके बाद उसको लाते हैं और इसका साइज थोड़ा अड़ेस्ट करते हैं इतना तक यहां से ओके हो गया हो गया उसके बाद कि फिल्ट को करते हैं तो बोड़े से कम अब ठीक है हो गया उसके बाद राइट क्लिक करके मज विज्यूल उसके बाद फिल्टर में जाते हैं सार्पन और अंसर्प मास्क इसको एमांट कर रखते हैं कितना 70 ठीक है इसका भी 70 देखते हैं कितना होता है हाँ ठीक है 70 ठीक है यहां से ओके चलो फाइनली हो गया हमारा फोटो फ्रेंस आपको यह वीडियो पसंद आई होगी अगर पसंद आई है तो जल्दी से लाइक कर दीजिए और जितने भी अपने फ्रेंस है न सबको सेर कर दो यह वाला वीडियो ठीक है और फोटोसब का ट्यूटर लेक्स बहुत यूनिक आने वाला है तो उसके लिए आपको वेट करना पड़ेगा ओके और जो लोग मुझे इंस्टागाम भी फॉलो नहीं किये हैं जाओ मुझे वहाँ जाके फॉलो करो और वेट करो नेक्स्ट ट्यूटर लगा ठीक है तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही मिलते है नेक्स्ट वीडियो में तब तब के लिए बाई लब यू टेक केर